Good morning dear students, आप सभी का Accountancy की क्लास में स्वागत है, हम calculate कर रहे थे New Profiting Sharing Ratio और उसमें से हमने case first जो हम study कर लिया था, आज देखते हैं हम case second A question with them, A and B are partners in a firm, sharing profit and loss in the ratio of 3 ratio 2, they admit, see as a new partner in a firm with one-fourth share of profit C acquires from A and B equally, calculate New Profit Sharing Ratio लाब को question है, A or B जो नव पार्टनर है, जो लाब और हनी को तीनन पाद दो में बांटे हैं और उन्होंने C को नया पार्टनर एडमिट किया firm में with one-fourth share, एक पड़ अचार उसको लाबों में हिस्सा दिया, और C क्या करता है? वो acquires लेता है A और B से ब्राबर, एक पड़ अचार करता है, वो ब्राबर लेता है, आपको बोला है कि calculate New Profit Sharing Ratio तो इस question को करने से पहले मैं आपको बताता हूँ कि जैसे A and B partner है, वो C को दे रहे हैं 20 रुपेस, ठीक है? अगर वो उसको equal दे रहे हैं, ब्राबर दे रहे हैं, तो उसमें से A का share कितना होगा और B का share कितना होगा? ठीक है? तो आप यह बता पाएंगे कि अगर A और B, C को म दे रहे हैं, तो अगर ब्राबर दिया हुआ है, तो A ने कितना दिया होगा? 10 रुपेया, और B ने कितना दिया होगा? 10 रुपेया, तो देखो आपने कैसे calculate किया? वो आपने calculate किया, 20 रुपेस सारा था, और A ने कितना दिया? Half, 1 upon 2, और B ने कितना दिया 20 का? Half, तो जब हम इसको solve करेंगे तो कितना आ गया 10 10 तो 10 और 10 और 10 को plus किया हमने तो कितना बढ़ गया 20 तो पहले आपको इसको समझना गया है जुरूरी ठीक है अब हम जैसे जो हैं देखते हैं question तो इसका solution तो हमारे को दिया हुआ है 1 4 अब हमने देखना है कि एक बटा चार दिया हुआ है और उसने acquire कितना किया है A और B से बराबर तो हम देखते हैं कि A से कितना acquire किया है acquired from A अब A से कितना लिया हुआ है क्यूंकि अब आपको मैंने यहां समझा दिया कितना दिया है 20 तो 20 में अगर बराबर दिया तो कितना काना 1 upon हमने 2 तो A से कितना acquire किया हुआ हम यहां calculate कर सकते हैं तो यहां पर 20 जग हमारे पो कितना दिया है 1 upon 4 एक बटा 4 अब multiply कितना से रहेंगे एक बटा 2 से तो इसका मतलब जो C ने acquire किया है A से कितना किया है 1 upon 8 अब ऐसे हम करेंगे acquired from B अब B से भी कितना किया है एक बटा 4 है और कितना दिया है पराबर मतलब आदा तो एक बटा 8 अब हम देखते रहे हैं कि C का का एक बटा 4 बन रहा है कि ने तो इन काल से हम कितना ओगा एट और 1 और 2 upon 8 और कितना हो गया 1 upon 4 ठीक है तो यहां तक आपको पता लग गया होगा कि सी का सीर्स कितना है 1 पर जार है और हमने अब निकाड़ा क्योंकि आपको पर्स्चिन में दिया है कि सी ने acquire किया है equally बराबर तो सी ने A से कितना acquire किया 1 upon 8 और B से अब A का नया हिस्सा कितना है and B का new shares क्या होगा तो A का जो पुराना हिस्सा था वो कितना था यह 3 ratio 2 तो A का हो गया 3 बटा 5 और B का कितना हो गया 2 बटा 5 तो A का जो पुराना हिस्सा था वो था 3 upon 5 और B का कितना था B का था 2 upon 5 & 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 40 in calcium हो जाएगा अब हमने क्या करना है बसी दाइ 40 को हम किस सा करेंगे 5 से तो 5 एट जा और 8 3 जा कितना हो गया 24 और माइनस 5 हो जाएगा खीक है अब हम जैसे less करेंगे 24 में से 5 चलेगे तो हमारे पास कितना आ गया 19 अपोन 40 यह आ गया हमारे पास new share A का और हम B का करते हैं calculate तो in calcium भी हमारे पास 40 आ जाएगा तो 8 2 जा हो गया 16 and 5 1 जा हो गया 5 तो 16 में से 5 जब less करेंगे तो हमारे पास कितना आ गया 11 अपोन 40 यह हमारे पास आ गया किस का share B का अब हमारे को C का share दिया है C का share ओधे दिया है कितना दिया है 1 अपोन 4 तो अब हमारे पास हो गया calculate तो new profiting share ingress A, B और C का कितना हो गया A का कितना है A का हमारे पास है 19 अपोन 40 और दूसरे का कितना है 11 अपोन 40 और इसका कितना है 1 अपोन 4 तो जब हम इन सब का LCM लेंगे तो LCM हमारे पास कितना जाएगा 40 तो यहाँ पर 40 से 40 डिवाइड हुआ तो 1 को 19 से 19 रेशो 11 रेशो यहाँ अपर हम 40 को 4 से करेंगे तो 4 10 जा कितना होता है 40 तो 10 1 सा कितना होगा 10 तो यह हमारे पास आ गया new profiting share ingress 19 रेशो 11 रेशो 10 ठीक है तो ऐसे हम क्या कर सकते हैं इस questions को कर सकते हैं ठीक है तो अब हम जैसे जो है case third भी जैसे वहाँ भी discuss कर लेते हैं यह आपको समझा गया होगा तो इसने पिछले वीडियो में हमने case first discuss कर लिया था आज हमने discuss किया case second अब हम देखते हैं case third तो case जो third है अब हम बराबर लेते हैं यहां तक यहां यह तो क्या बन गया questions A and B are partners sharing profit and loss in the ratio of 3 ratio 2 they admitted C as a new partner in a firm with 1 4th share of profit फिर अब आगे क्या है C acquires from A A से कितना acquire किया 4 upon 20 share and from B 1 upon 20 share अब यहां पर equal ही नहीं है यहां आप ऐसा बोला हुआ है कि C ने A से कितना acquire किया 4 upon 20 and B से कितना acquire किया 1 upon 20 acquire किया फिक है तो अब हम देखते हैं कि A ने दिया हुआ है 4 upon 20 और B ने कितना दिया हुआ है 1 upon 20 तो हम इनको प्लस करते हैं 5 upon 20 तो 1 upon 4 तो यह इसका share जो है यह हमारे पास दिया हुआ है यह बना हुआ है तो यहां तक आपको question आया हुआ है और आपको बोला है कि calculate new profit sharing ratio आपने new profit sharing ratio करना है calculate करना है तो क्या question बना मैं एक वार फिर से आपको बता देता हूँ कि A and B are partner in a firm sharing profit and loss in the ratio of 3 ratio 2 they admit C as a new partner in a firm with 1 fourth share of profit C acquires from A 4 upon 20 share and from B 1 upon 20 share calculate new profit sharing ratio तो अब हमारे पास पिछले question में हमने जो है वो calculate किया था ठीक है 1 upon 8 और 1 upon 8 हमारे पास आये थे यहाँ पना हमारे पास already क्या कर दिया है calculate करके दे दिया है तो हम करते हैं इसको solve तो हमारे को दिया हुए C is share कितना दे दिया है 1 upon 4 दिया हुए ठीक है अब जो A है A ने कितना दिया हुआ है 4 upon 20 और B ने कितना दिया हुआ है 1 upon 20 अब हम क्या करेंगे, इसी दाइटरेक्ट रिकाल सकते हैं, A is new share, और B is new share, तो A का जो है नया इस्सा कितना होगा, अब पुराना कितना था, पुराना था A का 3 upon 5, and B का कितना था, 2 upon 5, तो अब हम क्या करेंगे, A का लिख देते हैं, आपर 3 upon 5, और B का कितना है, 2 upon 5 है, अब A ने 3 बटा 5 में से कितना दे दिया है, 4 बटा 20, तो हमों less कर देंगे, क्योंकि उस्रेंटर कर दिया है, और B ने कितना किया है, 1 upon 20, और इसको solve करके, हमारे पास क्या आजाएगा, उनका नया हिसा आ जाएगा, ठीक है, तो इनका जो LCM है, वो आ जाएगा 20, ठीक है, अब 20 को हम किस से डिवाइड करेंगे, 5 से, तो 5, 4 जा कितना होता है, 20, and 4, 3 जा कितना हो जाता है, 12, तो हमारे पास पहले 12 आ गया, अब साइन है, माइनस का, 20 को 20 से हम डिवाइड करेंगे, त तो 5, 4 जा 20, and 4, 2 जा कितना हो जाएगा, 8, अब साइन माइनस का, तो 20 को 20 से डिवाइड करेंगे, तो 1, तो 1, 1 जा कितना हो जाएगा, 1, अब हम वैलम में से जुहें, कितना जा करेंगे, 4, तो हमारे पास कितना आ गया, 8 अपोन 20, यह आ गया, हमारे पास A's का new shares, और B का, 8 में से हम 1 less करेंगे, कितना हो गया, 7 अपोन 20, और C's का हमारे को दिया है, C's का share, कितना हम दे रहे हैं, उसको, 1 बटा 4, ठीक है, अब हम जैसे जो हैं, इसको calculate कर सकते हैं, new prompting sharing ratio, A, B और C की, तो A की कितनी आगी, 8 बटा 20, 8 अपोन 20, और दूसरे B की कितनी आगी, 7 अपोन 20, 7 बटा 20, और तिसरे की कितनी दिया है, 1 बटा 4, अब हम इनको जो हैं, यहां 20 है, यहां 4 है, तो हम LC में ले लेते हैं, तो 20 को 20 से हम डिवाइड करेंगे, 1 को 8 से तो आ गया, 8, 20 को 20 से तो 1, 1 को 7 से तो आ गया, 7, अब यहां पर 20 को हम डिवाइड करेंगे, 4 से, तो 4, 5 जा 20, और 5, 1 जा 5, तो यह हमारे पास New Profiting Sharing Ratio आगी, A, B, and C की कितनी आगी, 8 अनुपाद, 7 अनुपाद, 5, यह हमारा जो है, आंसर आ गया, ठीक है, तो हमने डिसकस कर लिए, आज क तो आज के लिए बस इतना ही, अब मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में, थेंक यू,